Hi friends, welcome to my channel. I hope आप सभी बहुत अच्छे से होंगे और अपना बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। आज की टॉपिक है हेयर हेल्थ के बारे में। अगर आपके बाल भी बहुत ज़्यादा गिर रहे हैं या फिर आप हेयर फॉल से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो आज की रेमेडी आपको एक बार ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। इस रेमेडी के लिए हमें चाहिए फ्लैक्सीड यानी अलसी के बीज। फ्लैक्सीड्स ईज़िली से आपको हर जगह मिल जाएँगे। सबसे पहले हम एक गिलास पानी लेंगे और उसमें तीन स्पून फ्लैक्सीड्स डाल देंगे। आप अपने हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग ज़्यादा या कम भी कर सकते हो। और इसके बाद इसे बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। ये अच्छे से बॉईल हो जाए तो आप इसे गरम-गरम ही छान लें, क्योंकि ठंडा होने के बाद इसे छानने में बहुत ही मुश्किल होती। अब हम इस जेल में कैस्टर ऑयल मिक्स करेंगे। मैंने यहाँ दो टीस्पून कैस्टर ऑयल यूज़ किया है। आप अपने हेयर लेंथ के हिसाब से यूज़ कर सकते। अब इस ऑयल को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इस मिक्सचर को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और जब ये अच्छे तरह से ठंडा हो जाए तो आपको इसे अपने पूरे स्कैल्प में और पूरे लेंथ पे अप्लाई कर लेना है और वन आवर के बाद आपको अच्छे से वॉश कर लेना है शैम्पू से। फ्लैक्सीड्स हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अगर आप किसी ऐसे एरिया से बिलोंग करते हैं जहाँ सॉल्टी वाटर आता है तो आपको Flaxseed Gel अपने बालों में हमेशा अप्लाई करना चाहिए। Flaxseed Gel आपके बालों को हेल्दी रखने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। आप इस हेयर मास्क को वीकली दो या तीन बार अप्लाई कर सकते हो। ये आपके हेयर्स को शाइनी स्ट्रॉन्ग बनाएगा और हेयर रिग्रोथ में भी हेल्प करेगा।